जब से हम होश संभाले और बड़े हुए तो हमने अपने पिता को हाजीपुर का प्रतिनिधित्व करते हुए देखा है और हाजीपुर मेरे मन में ऐसे बसा हुआ है जैसे मान लीजिए कि हमको हाजीपुर ही चाहिए। चिराग पासवान आज तक चैनल को इंटरव्यू दे रहे थे और चिराग पासवान ने बताया कि हाजीपुर सीट को लेकर संग्राम क्यों छिड़ा हुआ है और हाजीपुर उनके लिए इतना ज्यादा जरूरी क्यों है। चिराग पासवान एनडीए में शामिल हो चुके हैं, ये आपको मालूम पड़ गया। चिराग पासवान अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं जब हम ये वीडियो शूट कर रहे हैं और चिराग पासवान की दो मांगे ऐसी थी जिसको लेकर मामला अटका हुआ था, हाजीपुर और समस्तीपुर की सीट और पशुपति पारस जी को दरकिनार करना। अब पशुपति पारस जी दरकिनार होंगे कि नहीं इस पर बाद में बात किया जाएगा, लेकिन हाजीपुर सीट को लेकर चिराग पासवान ने अपना मंशा शुरू से जाहिर करना शुरू कर दिया था और रामविलास पासवान जी की तस्वीर हमने इसलिए लगाई है क्योंकि हम सबको पता है कि कितनी दफा रामविलास पासवान जी हाजीपुर से सांसद रह चुके हैं। वो रामविलास पासवान जिन्होंने एक तरीके से दलित राजनीति को बिहार में नई धार दी थी और उन्हीं के बेटे चिराग पासवान जिनको उनके चाचा ने उनके हिसाब से ठग लिया था, वही चिराग पासवान भाजपा से डील करते हैं। हाजीपुर सीट के लिए एक तरीके से मारामारी की नौबत आती है और अब लमसम साफ हो चुका है कि चिराग पासवान जमुई को छोड़कर हाजीपुर से चुनाव लड़ेंगे और इसका वजह भी उन्होंने बता दिया है। चिराग पासवान कहते हैं कि हाजीपुर मेरे लिए इसीलिए बहुत जरूरी है क्योंकि मेरे पिता वहां से प्रतिनिधि के रूप में चुनकर आते थे। उन्होंने कई काम हाजीपुर के लिए कर दिए, कुछ काम बचा हुआ है और मैं चाहता हूं कि मैं अपने पिता के अधूरे सपने को पूरा कर दूं और हाजीपुर से मैं ही चुनाव लड़ूंगा। पूरी कहानी आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार स्वीकार करिएगा। मेरा नाम प्रशांत राय है। ये वीडियो रोडवेज ऐप के द्वारा प्रायोजित है। रोडवेज बिहार की एक ऐसी टैक्सी की कंपनी है जो आपको आधे किराए में पूरा बिहार घुमाने का मौका देती है। आपको पटना एयरपोर्ट से बिहार के किसी भी गांव में जाना हो या बिहार के किसी भी गांव से पटना आना हो, आपको बस प्ले स्टोर पर जाना है, रोडवेज का ऐप डाउनलोड करना है, राइड को शेड्यूल करना है और आप आधे किराए में पूरा बिहार घूम सकते हैं। अब लौटते हैं स्क्रीन पर। ये चार तस्वीरें आपको दिख रही होंगी। हाजीपुर यहां लिखा हुआ है और हाजीपुर को लेकर बिहार की राजनीति इतना गरमाई हुई है कि इस पर बात करना बेहद जरूरी है। हाजीपुर से वर्तमान में सांसद हैं पशुपति पारस, रामविलास पासवान जी के भाई और चिराग पासवान के चाचा।
पशुपति पारस इस बात का एकदम से दंभ भर रहे थे कि हाजीपुर से तो हम ही लड़ेंगे। चिराग पासवान इस बीच आकर इस बात को काट रहे थे और कह रहे थे, हाजीपुर मेरी सीट है, मेरे पिताजी की जो अधूरे सपने छूट गए हैं हमको उसको पूरा करना है और इसीलिए हमको हाजीपुर वाला सीट चाहिए ही चाहिए। पशुपति पारस जब जब ये सुनते थे कि चिराग हाजीपुर सीट का डिमांड कर रहे हैं, वो गुस्सा हो जाते थे, कहते थे कि बड़बड़ा रहा है, कुछ भी बोल रहा है। लेकिन चिराग एक सुर में लगातार यही कह रहे थे कि हाजीपुर से तो हम ही लड़ेंगे। और कल अमित शाह और जेपी नड्डा से मीटिंग के बाद एनडीए में उनके शामिल हो जाने के खबर आने के बाद यह क्लियर हो गया है कि चिराग पासवान हाजीपुर से लड़ेंगे। भाजपा ने सहमति जता दी है, तभी चिराग पासवान ने एनडीए में जाने के लिए हां कहा है। और इसके बाद इस बात की चर्चा शुरू हो गई कि आखिर हाजीपुर में ऐसा क्या है कि चिराग पासवान इस सीट को छोड़ना नहीं चाहते हैं। अब इसमें दो बात है। पहली बात, चिराग पासवान कह रहे हैं कि वो अपने पिता के अधूरे सपने को पूरा करना चाहते हैं। दूसरी बात, चिराग पासवान जानते हैं कि जमुई से ऐसा हो सकता है कि उनको थोड़ा बहुत दिक्कत हो जाए, लेकिन हाजीपुर सीट का जातीय समीकरण जब आप देखेंगे, हाजीपुर सीट का इतिहास जब आप देखेंगे, तब आपको समझ में आएगा कि चिराग पासवान को हाजीपुर से कोई नहीं हरा सकता है। चिराग पासवान से पत्रकारों ने एक और सवाल पूछा, क्या ऐसा हो सकता है कि पशुपति पारस बगावत करके आपके खिलाफ चुनाव लड़ जाएं हाजीपुर से? चिराग ने इसका जवाब दिया, वो कहते हैं ऐसी नौबत नहीं आएगी, समय के साथ सब बात का फैसला हो जाता है, कोई ना कोई रास्ता जरूर निकल कर आएगा। लेकिन चिराग पासवान फिर भी इस बात पर अड़े रहे कि हाजीपुर से तो हम ही लड़ेंगे। चिराग पासवान आज एनडीए के उस बैठक में शामिल होंगे जिसमें 38 पार्टियों के लोग जा रहे हैं, प्रतिनिधि करने जा रहे हैं उनके, और वहां पर यह बातचीत होगी कि कैसे गठबंधन को मजबूत किया जाए। उससे पहले वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और हाजीपुर का जो मामला फंसा हुआ था, अब लग रहा है कि चिराग ने उसको सॉर्ट कर लिया है। हाजीपुर वो सीट है रामविलास पासवान जहां से जीतते आ रहे हैं, वहां के लोग आज भी रामविलास पासवान को भगवान से कम दर्जा नहीं देते हैं। रामविलास पासवान ने भी हाजीपुर के लिए बहुत काम किया है। ऐसा ऐसा काम उन्होंने किया है कि कम से कम वो लोकसभा क्षेत्र में जो लोग रहते हैं उनको काफी सहूलियत हुई है। इधर चाचा धोखा देने के बाद चिराग पासवान के हिसाब से इस बात का दावा ठोक रहे थे कि रामविलास पासवान ने हाजीपुर हमको दिया था, ये विरासत मेरी है, लेकिन चिराग ने कहा ये विरासत हमारी है। और अब लग रहा है कि चिराग पासवान को ये विरासत मिलेगी। हाजीपुर से 2024 में चिराग पासवान लोकसभा चुनाव लड़ेंगे और अगर वहां से वो लड़ते हैं तो उनको वहां से जीतने से कोई नहीं रोक सकता है। बाकी एनडीए के मीटिंग में क्या होता है, वहां पर भी इसकी कोई चर्चा होती है, कोई अपडेट आता है, हम आपको इतला करेंगे। बाकी मेरा नाम प्रशांत राय है, आप जनता जंक्शन देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।